देखिए, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपको Samarth app पर सभी बच्चों की स्क्रीनिंग करनी है। सभी बच्चों का फ़ोटो अनिवार्य है। यह कार्य सिर्फ विद्यालय समय में और विद्यालय में ही होगा, क्योंकि बच्चे का फ़ोटो खींचना अनिवार्य है। किसी भी बच्चे का आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। देखिए, आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो वो गड़बड़ है, गलत काम कर रहे हैं आप। आपको कैसे करना है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप Samarth app पे मोबाइल नंबर और पासवर्ड से लॉगिन कर लेंगे। अगर लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो कांट लॉगिन पे क्लिक करेंगे और फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में मोबाइल नंबर डालेंगे। एक विद्यालय में एक ही मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, वो मोबाइल नंबर डाल के कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद में आपके पास में ओटीपी आ जाएगा, वो ओटीपी डालेंगे आप और नया पासवर्ड बना लेंगे आप। कोई भी डिजिट का बना लें, चार डिजिट का, पाँच डिजिट का, छः डिजिट का, और आप कंटिन्यू करेंगे। अगर आपके पास में ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपके जो ब्लॉक में दिव्यांग शिक्षा देख रहे होंगे उनसे आप बात करेंगे, उन पर एक मास्टर लॉगिन होता है तो वहाँ से वो रीसेट कर देंगे और आप उसको लॉगिन कर पाएंगे। इसके बाद में देखिए, आपको इस टाइप से दिख रहा होगा। अगर किसी के यहाँ पे पहले से ही बच्चे दिव्यांग रजिस्टर्ड हैं, पिछले साल के चले आ रहे हैं, तो उसमें चाइल्ड रजिस्ट्रेशन में ऐसे दिख रहा होगा। चाइल्ड रजिस्ट्रेशन में थ्री का मतलब ये है कि वहाँ पे तीन बच्चे दिव्यांग हैं। जब इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये बच्चे का नाम आ रहा है आयरा, डिसेबिलिटी ग्रुप है इसका ऑर्थोपेडिक, छवि ऑर्थोपेडिक, नैतिक इसका मेंटली डिसेबिलिटी ग्रुप है, एमआर लिखा हुआ है। देखिए ये तीन बच्चे हो गए जो आपके दिव्यांग हैं। अब आपको सभी बच्चों का स्क्रीनिंग करनी है। सभी बच्चों की स्क्रीनिंग कैसे करेंगे? ऊपर जो ये थ्री लाइंस आ रही होंगी ऐप में, समर्थ जहाँ पे लिखा है वहाँ थ्री लाइंस पे आप क्लिक करेंगे। जब थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन आएगा, देखिए तीसरे नंबर पे चाइल्ड स्क्रीनिंग, तो चाइल्ड स्क्रीनिंग पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में देखिए समेकित शिक्षा, बच्चों की बाधाओं बैरियर से संबंधित स्क्रीनिंग चेकलिस्ट, चेकलिस्ट भरने के निर्देश, बच्चों के सर्वेक्षण में सर्वेक्षणकर्ता द्वारा बच्चे के माता-पिता या अभिभावक से बच्चे की दक्षता, क्रियाशीलता व कार्यकुशलता से संबंधित बाधाओं के बारे में जानकारी एकत्र की जाएगी। तो आपको बच्चे की अगर प्रॉपर जानकारी नहीं है तो आप गार्जियन से को बुलाइए और उनसे पूछिए कि इसको कोई समस्या तो नहीं है। इसमें जो सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं वो गार्जियन से और बच्चे से पूछ के आपको भरने हैं। उपर्युक्त जानकारी विवरण की एंट्री संबंधित विद्यालय के प्रधानाध्यापक या विद्यालय में जो नोडल टीचर होगा इंचार्ज द्वारा Samarth मोबाइल ऐप में की जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे, जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल है या फीमेल है। हम एक फीमेल का भर रहे हैं, लड़की है, तो चाइल्ड नेम भरेंगे। तो चाइल्ड नेम के बाद में यहाँ पे आएगा देखिए एंटर हेयर, तो यहाँ पे एंटर हेयर आएगा आएगा उसी पे आपको क्लिक करना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है आपको कैलेंडर से, father name, mother name, mobile number. इसके बाद में एड्रेस, तो एड्रेस में गांव का नाम भर दीजिए। सोशल कैटेगरी जनरल है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, जो भी है। इसके बाद में academic detail, school name automatic आ रहा होगा आपका। क्लास आपको सिलेक्ट करनी है, जैसे हमने एक बच्चे की क्लास सेलेक्ट की है और क्लिक चाइल्ड इमेज, बच्चे का फ़ोटो खींचना है और फिर आपको नेक्स्ट करना है। जब आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके पास में इतने प्रश्न पूछेगा, उसमें अगर आपके कोई भी बच्चे की डिसेबिलिटी है तो हाँ करना है, नहीं तो जो बच्चा किसी भी प्रकार की डिसेबिलिटी नहीं है जिसमें, उसमें आपको नहीं नहीं करते जाना है। बच्चे को चलने में या सीढ़ियों पर चढ़ने के लिए किसी की सहायता की आवश्यकता होती है? नहीं। बच्चे को अपने शरीर के किसी अंग अथवा हाथों का उपयोग करके घुमाने में, लिखने व खाना खाने में कठिनाई होती है। बच्चे के शरीर के किसी अंग में विकृति दिखाई दे रही है, जैसे कि हाथ, बाँह, पैर व रीढ़ टेढ़े मेढ़े हैं। बच्चों के हाथ पैर जन्म से नहीं हैं अथवा किसी घटना में कट गए हैं। बच्चे के शरीर का समन्वय या संतुलन कमज़ोर है। बच्चों के अंगों में कठोरता है एवं झटके के साथ चलता या चलती है। बच्चा अनियंत्रित रूप से चलता या चलती है। बच्चे को बोलने में कठिनाई होती है या बोलते समय लार बहती है। बच्चे द्वारा वस्तुओं को पकड़ने व एक जगह से उठाकर अन्य जगह पर रखने में कठिनाई होती है। इसके बाद में टू पॉइंट वन से वह दोनों आँखों से कुछ भी नहीं देख सकता या सकती है। बच्चे की दोनों आंखें एक जैसी नहीं या आंखों में भेंगापन है। बच्चे को स्पष्ट दिखाई नहीं देता है या धुंधला दिखाई देता है। बच्चे को धीमी रोशनी में अथवा रात में देखने में कठिनाई होती है। बच्चा रोशनी प्रकाश के स्रोत की ओर जाने में आसानी महसूस करता या करती है। बच्चा किसी वस्तु को देखने के लिए उसे बहुत दूर या बहुत पास रखता या रखती है। बच्चा किसी वस्तु को देखने के लिए जोर लगाता है या उस पर ध्यान केंद्रित करता या करती है। अब थर्ड, बच्चे को बुलाए जाने पर प्रतिक्रिया नहीं करता या करती है। बच्चा अपने कान को बोलने वाले व्यक्ति की दिशा की ओर मोड़ता या मोड़ती है। बच्चा सामान्य ध्वनि को अथवा अपने सहपाठी की बातों को आसानी से नहीं सुनता या सुनती है। बच्चे को वातावरण की ध्वनियों को सुनने में मुश्किल होती है, जैसे कि स्कूल की घंटी, व्यक्तियों को बुलाने की आवाज़ आदि। बच्चा बहुत तेज़ या बहुत धीमी आवाज़ में बोलता या बोलती है। बच्चा बोलते समय हकलाता या तुतलाता है या स्पष्ट नहीं बोलता है, जैसे कि चम्मच को वह तम्मच या तम्मत बोलता या बोलती है।
बच्चा सामान्य ध्वनि को सुनता या सुनती है, परंतु उसे स्पष्ट रूप से बोलने में परेशानी होती है। बच्चे के मुंह में कोई विकृति, कटा होष्ठ, तालू में छिद्र, जीभ जुड़ी हुई है आदि दिखाई दे रही है। बच्चे का विकास अन्य बच्चों की तुलना में धीमा या कम है। बच्चे को स्वयं की देखभाल करने जैसे कि खाना खाने व कपड़े पहनने में कठिनाई होती है। बच्चा स्वतंत्र रूप से सीढ़ियों पर चढ़ और उतर नहीं सकता या सकती है। बच्चे की नाक चपटी, सिर, कान व उंगलियां चपटी अथवा जीभ उभरी हुई है। बच्चे का सिर आयु के अनुसार बड़ा या छोटा दिखाई दे रहा है। बच्चे को किसी की आंखों में आंखें मिलाकर देखने या आई कांटेक्ट करने में परेशानी होती है। किसी एक जगह पर घंटों के लिए या चुपचाप बैठा रहना है, एक ही काम को बार बार करना। बच्चे को समूह में या सहपाठियों के साथ खेलने में असहजा या परेशानी होती है। अब देखिए ये कंप्लीट हो गए सारे क्वेश्चंस। अगर बच्चे में किसी प्रकार की कोई समस्या है तो आपको हाँ करना है, नहीं तो सभी में नहीं करना है। इसके बाद में सबमिट चाइल्ड स्क्रीनिंग आएगा, तो इस पर आपको सबमिट करना है। Success, screen report has been submitted, इसको आप ओके करेंगे। अब देखिए चाइल्ड स्क्रीनिंग लिस्ट देखेंगे हम, तो दोबारा से थ्री लाइन पे जाएंगे जहाँ पे समर्थ लिखा हुआ है, यहाँ पे स्क्रीन्ड चाइल्ड लिस्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए जिस बच्चे का हमने स्क्रीनिंग की थी उस बच्चे का नाम आ गया। अब हमने क्या-क्या स्क्रीनिंग में किया है तो वहाँ पे व्यू चेक लिस्ट पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। देखिए ये one point one two three four five six seven eight nine, two point one two three four five six seven, three point one two three four five six seven eight, four point one two three four five six seven eight. तो इस तरीके से देखिए आपको प्रत्येक बच्चे की स्क्रीनिंग करनी है, रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। अगर आपको और कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.